बिहार में अब सरकारी एंबुलेंस से शराब ढोया जा रहा है। 102 नंबर वाली जो सरकारी एंबुलेंस सेवा होती है, उसी सरकारी एंबुलेंस से शराब की खेप को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाया जा रहा है। और अब कुछ दिन पहले ही जीतन राम मांझी ने बिहार सरकार से ये मांग किया था कि जो भी मरीज है, जिनको डॉक्टर की सलाह से शराब की ज़रूरत है, उनको शराब मुहैया कराई जाए, सरकार उनको शराब पीने की छूट दे। और मानो जैसे जीतन राम मांझी के इस मांग पर एकदम त्वरित कार्रवाई हुई हो, एकदम इंस्टेंट एक्शन लिया गया हो और जो सरकारी एंबुलेंस होता है उसी से शराब को लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। मतलब बिहार का हाल कुछ ऐसा है कि यहाँ शराबबंदी के बीच आप जिस तरीके से शराब खोजेंगे वैसे आपको उपलब्ध हो जाएगी। शराब की होम डिलीवरी हो रही है। कुछ दिन पहले ही हमने आपको बताया था कि बिहार में कुरियर से शराब को जगह जगह पहुंचाया जा रहा है। बाकायदा एक कुरियर कंपनी इसके लिए काम कर रही थी। शराब को दूसरे राज्यों से रेलवे के द्वारा मंगाया जा रहा था। मतलब शराब ढोने के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी सरकारी साधन का उपयोग हो रहा था। रेलवे से सामान आता था और इसके बाद कुरियर कंपनी जो एकदम पुलिस के नाक के नीचे चल रही थी, पुलिस वालों के लिए जो सरकारी दुकान होता है उसके बगल में यह कंपनी चल रही थी और जिस जगह पर यह कुरियर कंपनी चल रही थी वो जगह भी सरकारी था। जो नगर परिषद का सरकारी मार्केट होता है उसके अंदर ये गोदाम था और यहीं से शराब कुरियर के माध्यम से जगह जगह लोगों तक डिलीवर हो रहा था। यानी इसमें हर चीज़ सरकारी था, शराब लाने वाला रेलवे सरकारी, जिस जगह पर गोदाम था वो सरकारी, और फिर से सरकारी एंबुलेंस से शराब ढोने का घटना सामने आई है। अब ये पूरा मामला कहाँ का है, कैसे ये सारा खेल हो रहा था, विस्तार से आपको वीडियो में आगे बताएंगे। और उससे पहले नमस्कार, Janta Junction देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। अब कहने को तो बिहार में पूर्ण शराबबंदी है। बिहार सरकार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ये दावा करते रहते हैं कि बिहार में शराब एकदम इस पर लगाम लगा दिया गया है। तरह तरह के सर्वे का आंकड़ा सरकार द्वारा दिखाया जाता है जिसमें यह बताने की कोशिश की जाती है कि शराबबंदी एकदम सफल तरीके से बिहार में काम कर रही है। लेकिन इसकी ज़मीनी हकीकत क्या है, इससे कोई भी अनजान नहीं है। वो बिहार के नेता हों, बिहार के अधिकारी हो, बिहार पुलिस हो या आम लोग हो, हर किसी को पता है कि बिहार में कितनी आसानी से शराब मिल जाती है, शराब कितने बड़े पैमाने पर यहाँ शराब की तस्करी हो रही है। अभी जो हमारे उप मुख्यमंत्री हैं तेजस्वी यादव, यही तेजस्वी यादव उस शराबबंदी के ऊपर सबसे अधिक सवाल उठाते रहते थे। वो हमेशा कहते थे कि शराब के कारण, इस शराबबंदी के कारण बिहार में एक पैरेलल इकॉनमी खड़ी हो गई है। इसके चलते लोग शराब तस्करी को ही अपना नया रोजगार बनाते जा रहे हैं। और तेजस्वी यादव का यह दावा कहीं ना कहीं सही भी है, क्योंकि हमेशा तस्करी का एक से बढ़कर एक अलग अलग अजीब अजीब तरह का तरीका सामने आते रहता है। एकदम से इसको जानकर माथा घूम जाता है। जिस तरीके से ये शराब के तस्कर अपना काम करते हैं, ये हमारी कल्पना से भी परे होता है। और फिर से ऐसा ही तरीका सामने आया है जिसमें जो सरकारी एंबुलेंस होता है, बिहार सरकार द्वारा जो लोगों को हॉस्पिटल लाने के लिए और हॉस्पिटल छोड़ने के लिए जो सरकारी एंबुलेंस की सेवाएं दी जाती है, उसी के सहायता से शराब को ढोया जा रहा था।
जो घटना सामने आई है वो बक्सर का है। यहाँ एक सरकारी एंबुलेंस से शराब की एक सौ अड़तालीस बोतलें बरामद की गई है। अब देखते होंगे कि आजकल गांव में सरकारी एंबुलेंस अक्सर दिखाई पड़ जाते हैं। आपके प्रखंड में, आपके इलाके में जो सरकारी अस्पताल होते हैं, उनके तरफ से मरीजों को घर से हॉस्पिटल लाने या हॉस्पिटल से घर पहुंचाने के लिए एंबुलेंस उपलब्ध करवाए जाते हैं। इसके लिए एक सरकारी नंबर जारी किया गया है 102 यानी 102। इस नंबर पर कॉल करके आप घर बैठे एंबुलेंस बुला सकते हैं और इसी 102 नंबर वाली एंबुलेंस सर्विस से शराब को ढोया जा रहा था। बक्सर के ब्रह्मपुर थाना को यह सूचना मिली कि यहाँ जो सरकारी एंबुलेंस हो रहा है उसमें शराब ढोया जा रहा है और गुप्त सूचना के आधार पर ब्रह्मपुर पुलिस ने एक्शन लिया। उनको सूचना मिली थी कि एंबुलेंस में 14 पेटी शराब लाद कर बक्सर से वो एंबुलेंस चला है। इसके बाद पुलिस ने उसका पीछा कर छापेमारी किया, लेकिन जब एंबुलेंस की जांच हुई तो यहाँ से मात्र तीन पेटी शराब मिल पाई, ग्यारह पेटी शराब गायब था। इसके बाद जो एंबुलेंस के चालक था उससे पूछताछ हुआ, तब पता चला कि रास्ते में उसने ग्यारह पेटी शराब उतार दी थी। चौगाई नाम का कोई जगह है, वहां पर ग्यारह पेटी शराब उसने उतार दिया था और इसके बाद पुलिस ने ड्राइवर की निशानदेही पर ग्यारह पेटी शराब को भी बरामद कर लिया है। जो ड्राइवर पकड़ा गया है वो बक्सर के मुफस्सिल थाना क्षेत्र का रामविलास ओझा का पुत्र पिंटू कुमार है और पुलिस से जानकारी मिली है कि काफ़ी दिनों से ये खेल चल रहा था। शराब तस्करी का सबसे सुरक्षित और आसान साधन तस्करों को एंबुलेंस लगा। एंबुलेंस में वो काफ़ी समय से काफ़ी आराम से तस्करी कर पा रहे थे और पुलिस की नज़र में वो नहीं आ पा रहे थे। अगर कोई सूचना नहीं देता तो पता नहीं ये खेल कब तक चलते रहता। बाकी बिहार की यह हकीकत है कि यहाँ रोज़ नए नए तरीके से शराब तस्करी का खेल एकदम चरम पर है। कहने को बिहार में शराबबंदी है, लेकिन हकीकत यह है कि आप पहले से ज़्यादा आसान तरीके से बिहार में शराब ढूंढ सकते हैं, आप पा सकते हैं। बाकी आप लोगों को इस पर क्या कहना है, अपनी राय आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।